दिल्ली स्टेट हज कमेंटी ने हज 2023 के ने तयारियां पूरी कर ली है दिल्ली से साओधी अरब जाने वाले आजमीने हज को भेजने के लिए दिल्ली स्टेट हज कमेंटी की जानिप से क्या-क्या एक दमात उठाये चा रहे हैं साल 2023 में होने वाले हज के लिए एक जनवरी 2023 से हिंदुस्तान की सभी रियासतों से आजमीने हज के लिए हज के एप्टिकेशन्स दाखिल की जा सकेंगी लहाजा इस मुकद्दस सफर को आसान बनाने के लिए दिल्ली स्टेट हज कमेटी ने तैयारियां मुकमल कर ली है इस पर बात करते हुए दिल्ली स्टेट हज कमेटी के एक्जेकुटिव आफिसर जावेद आलम खान ने बताया कि हज मंजिल तुर्कमान गेट के दफ्तर पर अपने स्टाफ के साथ आजमी ने हज के लिए सभी तरह के सहुलियात फरहाम कराने के लिए उन्होंने अपनी कमर कस ली है इससे पहले उन्होंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट के जरिये हज एपिकेशन से मुतालिक जानकारी भी दी थी देखेए अभी डेट फिक्स नहीं हुई है और मोस्ट प्रॉबली हमें भी एई है कि जनर्वरी के फस्ट बीक में फार्म निकल जाएंगे लेकिन अभी डेट नहीं आई है लेकिन हम अपनी तरफ से पूरी हमारी तयारियां हैं और हम हर तरह से रेडी हैं जैसे ही फार्म की डेट अनाउंस होती है तो हम अपना काम शुरू करें ये बात भी पाबिले गौर है कि दिल्ली स्टेट हज कमिटी ने साल 2022 के मकमल कराने के लिए काफी अच्छे इंतजाम किये हुए थे दिल्ली रामलीला ग्राउंड में आजमीन हज के लिए एसी टेंट में ठहरने के साथ साथ खाने पीने का भी इंतजाम किया गया था इसके साथ ही एरपोर्ट तक आजमीने हज को ड्रॉप करने के लिए एसी बसों का भी इंतजान किया गया था लिहाजा इस बार भी दिल्लिल स्टेट हज कमेटिक की जानिप से सभी तरह के सहुलियाद देने की कोशिश की जाएगी अगर एक जनवरी 2023 से हज एप्लिकेशन की शुरुवात होती है तो उसके लिए भी दिल्ली स्टेट हज कमेटि ने पूरा इंतजाम क्या हुआ है फिर चाहे कोई हज एप्लिकेंट एप्लिकेशन ऑनलाइन डालता है या फिर कोई दिल्ली स्टेट हज कमेटि के दफतर हज मंजिल तर्कमान गेट पर आना चाहता है तो उसके लिए भी स्टाफ दफतर में बैठा हुआ है लहाजा अर्ज गुजार का काम पुरा किया जाएगा बियोरो रिपोर्ट जी मीडिया